NTA UGC NET exam June 2024 cycle एक डिफरेंट पैटर्न के साथ कंडक्ट होने जा रहा है। जहां पहले एग्जाम का पैटर्न पिछले कई सालों से ऑनलाइन मोड में था, इस बार एग्जाम ऑफलाइन मोड में होगा। साथ ही साथ कुछ सब्जेक्ट्स डबल शिफ्ट्स में कंडक्ट होते थे, जिसकी वजह से कट ऑफ परसेंटाइल में रिलीज होती थी और नॉर्मलाइज स्कोर दिया जाता था। इस बार ऐसा कुछ नहीं है, अक्रॉस सभी सब्जेक्ट्स एक ही दिन एग्जाम कंडक्ट होगा और सभी सब्जेक्ट्स में सिंगल शिफ्ट में एग्जाम होगा, यानी स्कोर का नॉर्मलाइजेशन नहीं किया जाएगा। साथ ही साथ जो आखिरी ऑफलाइन एग्जाम था 2018 में, उसमें पेपर वन और पेपर टू के बीच में गैप दिया गया था। इस बार ऐसा कोई गैप नहीं है, पेपर वन और पेपर टू एक साथ इकट्ठे कंडक्ट होंगे तीन घंटे के स्पैन में। ये बातें आपको पता है, मुझे पता है, लेकिन एज कैंडिडेट आप पे अब इसका क्या मतलब बनता है, आपको अपनी तैयारी अब कैसे कर लेनी चाहिए या आपको मिनिमम कितने मार्क्स स्कोर कर लेने चाहिए कि इस बदलते पैटर्न के साथ आप अपने सपने को पूरा कर सके, चाहे वो नेट का है, पीएचडी का है या जेआरएफ का है। तो आज हम इस पर चर्चा करेंगे। अगर ये सवाल आपके मन में था तो अंत तक बने रहिए। हार्डली विद इन फाइव मिनट्स में आपके सारे डाउट्स यहाँ पर क्लियर कर दूंगी। मैंने अपना खुद का नेट 2018 में क्वालिफाई किया था। मेरा इनफैक्ट वो आखिरी साइकिल था जो ऑन ऑफलाइन मोड में था, उसके बाद से ऑनलाइन हो गया था। मैं उसके बाद से कॉन्स्टेंटली पढ़ा रही हूँ और मैं सिर्फ नेट के ही नहीं, मैं सेट एग्जाम्स, पीएचडी, टीजीटी, पीजीटीज़ को भी देख रही हूँ। Across all these teaching exams all over India, एक पैटर्न जो मैंने समझा है, जो मैं आपको आज क्लियर करना चाहती हूँ, वो ये है कि एग्ज़ाम के ऑनलाइन ऑफलाइन हो जाने से कोई मेजर फ़र्क नहीं पड़ता है। हाँ, ऑफलाइन से ऑनलाइन जाना ज़्यादा डिफ़िकल्ट रहा होगा स्टूडेंट्स के लिए। ऑफलाइन ऑनलाइन से ऑफलाइन आना उतना डिफ़िकल्ट नहीं लगेगा उन्हें, क्योंकि एनीवे anyway, आज का बच्चा आज मतलब हम चाहे कितना भी मॉडर्नाइज हो गए हो, हम कितना भी इंटरनेट को अडॉप्ट कर लिया हो हमने अपनी लाइफ्स में, फिर भी हम पेन एंड पेपर मोड में ज़्यादा कंफर्टेबल महसूस करते हैं। टेक्निकल इश्यूज़ की वजह से ऑनलाइन मोड बहुत सक्सेसफुल दिख भी नहीं रहा था। इसी वजह से मुझे ऐसा लगता है कि दिक्कत कम होगी, खुशी यहाँ पर ज़्यादा मनाई जा रही है इस डिसीजन के साथ। और एनीवे anyway, हमारा जो एग्ज़ाम है ugc net का, ये ऐसा एग्ज़ाम नहीं है जहाँ पर स्टूडेंट्स के कम ज़्यादा हो जाने से या फिर पैटर्न चेंज हो जाने से आ, कुछ फ़र्क पड़ने वाला है। आप मान के चलिए कि अगर 100 बच्चा अपीयर कर रहा है आपके सब्जेक्ट में तो टॉप सिक्स परसेंट को ही सिलेक्शन मिलेगा, यानी 100 में से छः बच्चों को ही नेट मिलेगा। और अगर वही नंबर एक लाख भी हो जाता है तो प्रोपोर्शनेटली वो बढ़ेगा, यानी किसी भी तरीके से कट ऑफ्स यहाँ पर नहीं बनाई जाती है। कट ऑफ्स यहाँ पर टॉप सिक्स परसेंट बच्चों की मेरिट को देखकर बनाई जाती हैं। तो चाहे दस बच्चे एग्जाम में अपीयर कर रहे हैं, चाहे एक लाख कर रहे हैं, चाहे दस लाख कर रहे हैं, सिलेक्शन टॉप सिक्स परसेंट का ही होने वाला है। तो आपकी कोशिश ये नहीं होनी चाहिए कि अब मैं कितने मार्क्स स्कोर कर लूँ कि मैं वहाँ पहुँचूँ। आपकी कोशिश बस इतनी होनी चाहिए कि मैं अपना बेस्ट से बेस्ट दूँ, चाहे एग्जाम ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो। ट्रस्ट मी, ऑनलाइन ऑफलाइन से आपकी कट ऑफ्स में कोई मेजर चेंजेस नहीं देखे जाएंगे। लेकिन इसके बावजूद मैं फिर भी अगर लॉजिकली थोड़े से अजम्पशंस यहाँ बना के चलूँ अब जब हम ऑनलाइन से ऑफलाइन मोड पे आ ही गए हैं तो पॉसिबली कहाँ कहाँ हम थोड़ी सी तैयारी को ट्वीक कर सकते हैं ताकि हमें दूसरे कैंडिडेट्स के ऊपर एक एज मिल जाए, हम ये बात करते हैं। क्योंकि मैंने खुद ये एग्ज़ाम 2018 में क्वालिफाई किया था, वो पहली बार था जब सिलेबस चेंज हुआ था, वो पहला शिफ्ट था जब हमारा 2017 से 18 में वो सिलेबस चेंज हुआ था। So that was the first cycle of the change syllabus and the last cycle of the offline exam. तो मैंने खुद एक ऐसा एग्ज़ाम क्वालिफाई किया था जो बहुत ही चेंजेस से गुजर रहा था। मैं अपने पर्सनल लेसन्स और एक्सपीरियंसेस थोड़े आपके साथ यहाँ शेयर कर सकती हूँ जो आपको आपके अपकमिंग एग्जाम में मदद करेंगे। तो सबसे पहले तो ध्यान रखना है स्टैंडर्ड बुक्स पे फोकस करना है। ये हमें क्यों करना है? देखिए, मैं अपने ही सब्जेक्ट की बात करूँ, फॉर एग्जाम्पल इंग्लिश की, तो जब एग्जाम्स डबल शिफ्ट में कंडक्ट हो रहे थे और ऑनलाइन मोड में कंडक्ट हो रहे थे, तो कहीं ना कहीं वहाँ पर जो ये मोड को टेक्निकल कर दिया गया है और अब ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चंस बनाने पड़ रहे हैं, तो उत, उतने नंबर ऑफ स्टैंडर्ड क्वेश्चंस लेकर आना बहुत ही डिफिकल्ट है। ugc net हर साइकिल में नए पैटर्न के क्वेश्चंस लेकर आता है, बहुत ही यूनिक क्वेश्चंस लेकर आता है। हर बार बच्चा बोलता है यार कि तैयारी बहुत अच्छी की थी, फिर भी पता नहीं कैसे सवाल बन गए हैं। आप देखेंगे हर साइकिल में एक्सपोनेंशियली क्वेश्चंस का लेवल बढ़ता जा रहा है। तो जहां आपको बढ़ते लेवल को कोप करना है सिर्फ 100 क्वेश्चंस के साथ, वहीं यहाँ ऑनलाइन मोड में कुछ सब्जेक्ट्स में हमें 200 क्वेश्चंस बनाने पड़ रहे थे क्योंकि दो शिफ्ट्स में एग्जाम हो रहे थे। अब क्योंकि सिंगल डे सिंगल एग्जाम हो रहा है, आप मान के चलिए कि ऊट पटांग क्वेश्चंस कम पूछे जाएंगे, एक्सपेरिमेंटेशन कम होगा, क्योंकि अभी एक गिवन नंबर ऑफ क्वेश्चंस ही बनाने हैं और जो, जो भी उसमें सेट रहेगा आपको उतने ही सेट बनाने हैं, आपको डबल सेट नहीं बनाने हैं यहाँ पर। तो स्टैंडर्ड बुक्स पे आप जितना ज़्यादा फोकस करेंगे उतना बेहतर रहेगा, यानी ज़्यादा यहाँ वहाँ मत भटकिए अपनी तैयारी में। आपके सब्जेक्ट में, आपके पेपर में, आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग जो बुक स्टैंडर्ड है आप उन्हीं पे स्टिक करिए। स्टडी इन विड्थ, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें कवर करने की कोशिश करिए। यानी अगर एक पोर्शन डिफिकल्ट भी लग रहा है उसको तब भी सुपरफिशियली पढ़ के जाइए, क्योंकि अगेन ये भी एक थोड़ा सा चेंज मैं अगर फील करूँ तो जब ऑनलाइन एग्जाम ऑफलाइन मोड में एग्जाम होता था तो क्वेश्चंस स्पेस कम ऑक्यूपाई कर रहे थे। अब ऑफलाइन एग्जाम ऑनलाइन एग्जाम जब से होना लग, होने लगा तब से क्वेश्चंस की लेंथ काफ़ी बढ़ने लगी। अगर हम वापस ऑफलाइन में जा रहे हैं तो मैं प्रिडिक्ट नहीं कर रही हूँ ये, बट एक पॉसिबल चांस हो सकता है कि क्वेश्चंस की स्पेस फिर से रिड्यूस कर दी जाए, क्वेश्चंस का नेचर थोड़ा ज़्यादा फैक्चुअल हो जाए, स्टैंडर्डाइज्ड हो जाए। तो ऐसे में हो सकता है आपको इन डेप्थ नॉलेज की ज़रूरत ही ना पड़े। कुछ ऐसे टॉपिक्स जो लेंदी हैं, ज़्यादा डिफिकल्ट लग रहे हैं, आप वैसे छोड़ने वाले थे उनको, मैं कह रही हूँ आप उनको भी रिवाइज करके जाना, उनको भी एक बार पढ़ के जाना सुपरफिशियली, और जितना पढ़ा है उसको बेहतरीन तरीके से रिवाइज करके जाइएगा। रिविजन पे बहुत फोकस रखिए, स्टैंडर्ड चीज़ें पढ़िए, जो चीज़ें आपको पता ये आनी ही आनी है या यहाँ से क्वेश्चन बन ही सकता है वहाँ से पढ़िए और उसको बार बार पढ़िए, उसको बार बार रिवाइज करिए। और सिर्फ 2023 के क्वेश्चन पेपर्स ना देखिएगा, आप 2015, 16, 17, 18 के क्वेश्चन पेपर्स का थोड़ा पैटर्न भी समझने की कोशिश करिए, वहाँ से भी आपको थोड़ी मदद मिल सकती है।
दूसरा एडवाइस आपको मेरा ये रहेगा कि पेपर वन पेपर टू में टाइम का बैलेंस बना के चलिए। ये मैं क्यों बता रही हूँ, देखिए इस बार पहली बार ऐसा देखा गया 2023 दिसंबर साइकिल में कि पेपर वन की कुछ यूनिट्स इतनी लेंदी थी या उनकी कैलकुलेशंस इतनी लेंदी थी कि स्टूडेंट्स ने कई क्वेश्चन स्किप कर दिए या वो उनको आंसर नहीं कर पाए। पेपर वन पेपर टू एक साथ हो जाने से आपको बहुत फ़ायदा मिलने वाला है, क्योंकि अब आप अपनी स्ट्रेंथ्स और वीकनेसेस में टाइम अकॉर्डिंगली डिवाइड कर सकते हैं। मैंने जब एग्ज़ाम दिया 2018 का, जो आखिरी ऑफलाइन मोड में था, उसमें हमें पहले पेपर वन के लिए कुछ टाइम डेढ़ घंटा समथिंग मिलता था। अब टाइम रिड्यूस करके सिर्फ सवा घंटे कर दिया था, एक घंटा पंद्रह मिनट। पेपर वन मेरा एनीवे वीक था क्योंकि मेरा मैथ्स, लॉजिक, डीआई काफ़ी वीक था और मैं मेरा उस टाइम पेपर छूटा था बिकॉज मैं कैलकुलेशंस ही नहीं कर पाई थी। सो, uh, अगर यही सेम चीज़ मुझे जो आज आपको पैटर्न मिला है कि पेपर वन प्लस पेपर टू में टोटल तीन घंटे मिलेंगे, तब मुझे ये दिक्कत नहीं आती क्योंकि मेरा स्ट्रॉन्ग पेपर टू था। पेपर टू में आधे से ज़्यादा टाइम मैं सो रही थी क्योंकि मैंने क्वेश्चन पेपर बहुत जल्दी सॉल्व करके साइड में रख दिया था और पेपर वन में वो मिनट मिनट मेरे लिए भारी पड़ गया था। आपके साथ ऐसा कोई डिसएडवांटेज नहीं है, आप बहुत एडवांटेजेस पोजीशन में हैं। आप अपने मॉक टेस्ट दीजिए, टेस्ट सीरीज सॉल्व करिए, पी वाई क्यू सॉल्व करिए, ये सब करके ये समझने की कोशिश करिए कि आपका पेपर वन बेहतर है या पेपर टू बेहतर है। अगर आप क्वेश्चन स्विच करते हो वो बेहतर रहेगा या पहले एक पेपर सॉल्व किया फिर दूसरा किया वो बेहतर रहेगा। पहले पेपर टू सॉल्व करना बेहतर है या पहले पेपर वन सॉल्व करना बेहतर है। आपकी स्ट्रेंथ्स और वीकनेसेस सिर्फ आप ही को पता है और किसी को नहीं पता। तो आप mock test, test series, P Y Qs के थ्रू अपनी स्ट्रेंथ्स और वीकनेसेस को पहचानिए और फिर आप टाइम का बैलेंस बनाकर चलिए। वही स्ट्रैटेजी आप अपने एग्जाम में जब यूज़ करेंगे तब आप उन तीन घंटों को ऑप्टिमली यूज़ कर पाएंगे। ये मेरा दूसरा सजेशन। तीसरा सजेशन है यहाँ पर to create an edge over other candidates. पहले क्या था, ऑनलाइन मोड में होने की वजह से स्टूडेंट्स में एक डिवाइड आ गया था। There were certain candidates who were comfortable with the online mode, who were comfortable with using computers, some candidates were not. So हो सकता है कैंडिडेट को नॉलेज आपसे ज़्यादा थी, लेकिन टेक्निकल इशू की वजह से, लॉजिस्टिकल इशू की वजह से, सेंटर पे कोई दिक्कत आ गई, लाइट चली गई, माउस ख़राब है या और किसी किसी टेक्निकल एरर की वजह से हो सकता है कि उन्होंने आपसे कम स्कोर किया हो। हो सकता है वो डिजर्व आपसे ज़्यादा कर रहे थे, नॉलेज आपसे ज़्यादा थी, क्वेश्चन आपसे बेहतर जानते थे, लेकिन उनको एक अनड्यू एडवांटेज मिल गया किसी किस्मत की वजह से या किसी फेट की वजह से। अब क्या है, अब सभी कैंडिडेट्स एक ही नैया में सवार है, क्योंकि ऑनलाइन मोड हट गया है ना, ऑफलाइन है। ऑफलाइन में सभी कैंडिडेट्स कंफर्टेबल रहेंगे। अब सब कंफर्टेबल हैं तो कहीं ना कहीं सब एट पार आ गए हैं। किसी को ऐसा कोई डिसएडवांटेज ओवर दी अदर नहीं मिलेगा। किसी के कमरे में एसी नहीं मिलेगा, सबको गर्मी में पंखा चलता मिलेगा, सब उसी गर्मी में और उन्हीं क्लासरूम्स में बैठकर एग्जाम्स दे रहे होंगे। सो अब सब एक बराबर हैं।
तो ये सोचने की कोशिश करिए अब कि मेरे सब्जेक्ट का जो दूसरा कैंडिडेट है उसका पॉसिबली कौन सा पोर्शन वीक हो सकता है, अगर मैं उसको स्ट्रेंथन कर लूँ तो मुझे एक एज मिल जाएगा ओवर दी अदर कैंडिडेट्स। ये मैं सोचा करती थी। जैसे कि जब मैं तैयारी कर रही थी इंग्लिश की तो मुझे पता था कि आ, लोगों का पेपर वन स्ट्रॉन्ग होता है, मेरा बहुत स्ट्रॉन्ग नहीं था, लेकिन लोगों का पेपर टू में ब्रिटिश लिटरेचर वीक था या लोगों की थियोरी वाला पोर्शन, थियोरेटिकल पोर्शन उनका वीक था। मैंने वहाँ पे अपना एज बनाया। मैंने ये कहा कि मैं अपनी तैयारी इतनी बेहतरीन तरीके से करूँगी कि मेरे इंग्लिश के पेपर में ब्रिटिश लिटरेचर और थियोरी में मैं 80 टू 90 परसेंट एक्यूरेसी से क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाऊँ, फिर चाहे पेपर वन में मेरे एवरेज मार्क्स भी आए, चलेगा। तो जो जिस पोर्शन में सब ऑलमोस्ट बराबर परफॉर्म कर रहे थे वहाँ पे मैंने अराउंड एवरेज परफॉर्म किया, पर जहाँ लोग वीक पड़ रहे थे वहाँ मैंने अबव एवरेज परफॉर्म कर दिया। इससे मुझे दूसरे कैंडिडेट्स पे एज मिल गया और मेरा सिलेक्शन हो गया। ये काम आप भी कर सकते हैं। तो सोचना ज़रूर, आप जिस भी सब्जेक्ट के हैं, commerce, management, history, English, Hindi, Sanskrit, EVS, geography, जिस भी सब्जेक्ट के आप हैं, सोचिए ज़रा कि आपके पेपर टू के सब्जेक्ट में वो कौन से यूनिट्स हैं जहां दूसरे कैंडिडेट्स फेल कर जाते हैं या वो उनको जनरली डिफिकल्ट लगता है या वो डिफिकल्ट है भी, या फिर पेपर वन में ज़्यादा लोग बेहतर हैं आपके सब्जेक्ट में या पेपर टू में लोग ज़्यादा बेहतर होते हैं। ये सब गुना भाग करके एक स्ट्रैटेजी बनाइए, उस स्ट्रैटेजी पे वर्क करिए और ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपका सिलेक्शन ना हो। तो अगेन ऑनलाइन ऑफलाइन हो जाने से कट ऑफ्स में कोई ऐसे मेजर चेंजेस नहीं आते हैं, लॉजिकली नहीं आते हैं। पहले भी टॉप सिक्स परसेंट का सिलेक्शन होना था, अभी भी टॉप सिक्स परसेंट का सिलेक्शन होना है। आपको अगर किसी चीज़ की टेंशन है तो टेंशन इस बात की लीजिए कि आप उस टॉप सिक्स परसेंट में कैसे आएंगे। एनी हाउ, चाहे आपको आसमान में उड़ते हुए एग्जाम देना पड़े, चाहे समुद्र में तैरते एग्जाम देना पड़े, चाहे कंप्यूटर के सामने, चाहे पेपर पेन के साथ, डज नॉट मैटर। आपको बस उस टॉप सिक्स परसेंट या उससे भी टॉप रेंज में आना है, आपको जे आर एफ क्वालिफाई करना है, तैयारी आप उस अकॉर्डिंग करिए। आई होप मेरे सजेशंस आपको अच्छे लगे। सजेशंस अच्छे लग रहे हैं और इंग्लिश पेपर टू की तैयारी कर रहे हैं तो रोज़ तीन बजे जुड़िए इसी चैनल पे हमारे साथ, बिकॉज हमारा फ्री क्रैश कोर्स भी चल रहा है जहाँ पे फ्री में आपको पूरे सिलेबस की तैयारी करवा रहे हैं पेपर वन एंड पेपर टू की। इन क्लासेस के साथ रोज़ जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अभी के अभी, हिट द बेल आइकॉन ताकि क्लासेस के टाइम आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और हमारी प्लेलिस्ट भी सारी बिल्कुल रेडी है हमारे चैनल पर ताकि आपको प्रीवियस क्लासेस का भी एक्सेस मिले। That's all for today. Thank you so much, everybody. Have a very good day.